किहार आप डोकि για और दोस्तों के आज हम बात करेंगे बहुट के नए नेक क्वेंड के बारे में जिनका नाम है बोटुकर्ट 2030 प्रो आफ थेठी प्रो और थेटी प्रो यहां पर बहुत ने दौनों को लाँच किया में दूनों को लॉंप पूंद इसे ज़ आपने चैनल पर रिवीव कर चुका हूँ, उसका सक्सेसर है, प्रो लगया है यहाँ पर, तो आज के रुट में हम बात करेंगे, यहाँ पर बॉर्ट रॉकर स्थी थर्टी प्रो के बारे में, और इनका प्राइस पंतरा सो रुपया है, तो इस प्राइस पॉइंड में यह न कुछ इस की इस प्रेश की स्पेसिकेशन या फीचर यहाँ पर आपको इनेक स्ट एक जो माइक्रोफोन देखने को बिलता तो इहाँ पर जो कॉलिंग के सबसे तो तोड़े से बेटर होंगे, उसको चेक करेंगे, उसके लावा यहाँ पर बीस मोड दिया है, तो इसमें वाटरूफ नहीं है उसके लावा अर्गनॉमिकल फिनिष यह तो इसका बॉक्स बाउक्स निकाल लेता हूं थोड़ी देखेंगे उसके लावा बॉक्स में आपको यहां पर एक पाउचा दिया है तो ऑविसली यहां पर इसकी जो चार्जिंग केबल आपको यहां पर देखन को मिलती है और इसका जो यूजर मैनूल यानी इंस्ट्रक्शन है जो आप यहां पढ़ सकते हो उसके लावा यहां पर एक आयम बॉट हैड का स्टीकर है तो आप इसको लगा सकते हो और आपको टू पर एक्स्ट्रा इयर टिप्स देखने को मिलेंगे जो आप अपने लेकिन जैसा मैं बताया था कि यह जो नेग्वेंड है यह बहुत रगावा है लेकिन इन दोनों नेग्वेंड में आपको बहुत जादा ऐसे डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा 330 प्रो में आपको जो बैटरी है वो थोड़ी ज़ादा देखने को मिलती है और इसी इसका जो डिजाइन है यहाँ पर आपको 330 की तरह ही देखने को बिलेगा और 330 में भी आपको काफी अच्छी गासे बिल्ड कॉलिटी देखने को मिलती है यह जो एरिया है यह पूरा मेटल का है और यहाँ पर बॉट की ब्रेंडिंग है और दूसी तरफ भी जैसे आप की बात करूं तो वाइर है जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जो जिस तक अलर का आपका जो नेक बेंड रहागा उसी कलर की आपको वाइर मिलेगी और वाइर की थिकनेस भी आपर काफी अच्छी कासी है उसके बाद यहाँ पर जैसे मिलता है आपको जो कंट्रोल ह कर सकते हो प्लस मैंस का बटन है यानि की नेक्स प्रीविज जाने के लिए वालिम घटाने बढ़ाने के लिए उसके लावा पीछे की तरफ इसका जो माइक्रोफोन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है और उसके लावा यहाँ पर आपको एक यूसबी सी पोर दिया गया इसी जगाँ पर जिसकी मतद से आप यह जो नेक्स पर चार्ज कर पाओगे और उसके लावा यहाँ पर आओं मैं इसके जो इयर बट्स की तरफ तो इयर बट्स का डिजाइन है जैसा आप देख सकते हो आपको कुछ इस तरह से आप पर देखने को बिलेगा इनियर टाइप तो आप इसको अपने नेक के रांड भी पहन सकते हो तो इदर अदर जाएगा नहीं उसके लावा यहाँ पर इनियर टाइप के स्टाइल के लावा यहाँ पर की तरफ आपको एक होक भी देखने को मिलता है तो काफी से क्योर रहेंगे तो जिम वगरा करते हो रणिंग वग क्योंकि इच साइड यहाँ पर जो बैटरी है वो एक्स्रा हो गई है तो जो कंट्रोल है उनको यहाँ पर वायर में लेकिन अब इनको मैं फोन के साथ पेर कर लेता हूं और देखते हैं इनके जो फंक्शन और इनकी जो साउंड क्वालिटी है वो कैसी है तो बाट रॉकर अब में लिए इसे प्रेस करेखना कि और यहाँ पर यहाँ पर यह जो नेक ब parl cat यह नो Cute यहन्ग करनेको इनकी जो पैर प्रेस कर लेते है तो साउंग पर प्ले पास करने के लिए बीच साथ प्रेस करना तो यहां पर आप आप से स्क्राइबन को क्यों कुछ испना निए है तो पर नेक्स संग पर जाता है और पर प्रीक्ष न ह्यों न hop विफ रहां इस संटी जासे गड़े साथ करना है तो यहां पर गेमिंग मोड यहां फिर मैं बीस मोड यहां पर आन हो जाता है लेकिन उसको हम थोड़ी देर में टेस्स करेंगे तो जो फंक्शन हैं यहां पर काफी अच्छे से काम कर रहे हैं बटन वगयरा भी वो भी काफी यहां पर टेक्टाइल है तो आप इन एक को मैं थोड़ा टेस्स कर लेता हूं यहां पर थोड़ी दर इस पर मुजिक सुनूंगा वीडियो देखूंगा और ऑविसली हम इस पर गेम्स भी खेलेंगे और देखते हैं पर जो साउंड क्वालिटी इन एक बेंड की वो कैसी है तो काइस काफी देर तक इन एक पर टेस् और जो 330 थे उनकी जो बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छे काशी थी कमफर्ट लेवल भी यहां पर काफी सही है जो आपको 330 में मिलता था और इन एर टाइप का डिजाइन है यह रोग्स आपको देखने को मिलते हैं तो कानों से बाहर नहीं निकलते हैं और जो पैसिव इसालगे यूजर हो तो यह जो नेकडेंड है काफी अच्छे खासे बिल्ड क्वालिटी की साथ आता है यहाँ पर सिलिकन भी काफी अच्छा खास है नेकक के राउं और इवन यहाँ पर जो अट्रिशह बार को यह जो नेकड गेंड मिलते है उसके यहाँ पर जो नेक्स अ लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पर इनकी sound quality की तो Bot Rockers 330 का जिन्नोंने review देखा है मेरा तो वहाँ पर जो sound quality आपको मिलती थी उन neckbands में यहाँ पर sound quality है वो भी यहाँ पर exactly similar है कोई यहाँ पर difference नहीं है sound quality वाइस और Bot Rockers 330 थे उनमें जो sound quality थी मैं बुलोगा कि वैसे काफी स sound signatures देखने को मिलेगा जो bass का level है काफी loud है काफी boomy सा bass है तो अगर आप एक bass head हो अच्छा कासा boomy music सुनते हो तो आपको यह जो neckband है काफी सह लेगेंगे लेकिन अगर आप एक ऐसे user हो जो थोड़ी सी balanced sound quality सुनना पसंद करता है जिसमें bass, mid और high तीनों frequencies है यहाँ पर balanced हो ज जाता है जो mid or high frequencies और यहाँ पर थोड़ा सा मुझे लगता है कि जो bass है वो बहुत ज्यादा enhance होने के विजए से आपको जो clarity मिलेगी या फिर जो को बहुंगा की sound separation रहता है वो इतना ज्यादा सुनने को नहीं मिलेगा और इसी तरह की sound quality मैंने बोट rockers 330 में भी experience कियाता हो त 330 pro में भी आपको इसी तरह की sound quality मिलेगी तो अब को इस तरह की sound quality पसंद है तो आप definitely यह जो neckband की तरफ जा सकते हो लेकिन जैसे मैं अगर आप एक balance sound सुनना पसंद करते हो mid high और low frequencies तीनों में जो clarity चाहते हो sound separation चाहते हो तो यह जो neckband है में को लगता है थोड़ा बहुत आप यहाँ पर सुन रहे हो bought rockers 330 pro के microphone से और neckband में मैं हमेशा ही बोलता हूँ कि जो mic की quality रहती है इतने ज्यादा problem नहीं करते है क्योंकि मुझे काफी पास में रहता है mic और यहाँ पर आपको जो ENX यहाँ पर क्या tech कुछ दिया हुआ था तो उसकी विज़ाँ से यहाँ पर मैं की quality है उसमें इतना ज्यादा difference नहीं है जो non-ENX tech के साथ आते हैं और bought rockers C30 में शायदा को यह ENX tech नहीं मिलता था लेकिन फिर भी यहाँ पर अगर आप इस पर कालिंग वेरा लेना चाहते हो तो आप इस पर definitely ले सकते हो तो आपको कैसी लग रहे है इसकी mic की quality मुझे comment करके बताओ और उसके बाद इस neckband में आपको इहाँ पर dedicated gaming mode भी दिया हुआ है जो बोलता है beast mode तो उसको भी एक बाद test कर लेते हैं देखते हैं हाँ पर PUBG, Call of Duty इस तरह की जो games में आपको कितनी latency मिलती है तो guys PUBG यहाँ पर BGMI यहाँ पर हमारी चालो हो गई है और मैंने जो neckband है उ finger lift करूँगा और आप यहाँ पर देख पाऊगी कि जो sound है वो कितना delay आता है तो तो देख सकते हो मैं यहाँ पर tap कर रहा हूँ और वापिसे यहाँ पर tap कर रहा हूँ तो इतनी देर बाद sound आती है जो कि obviously काफी जादा है किसी भी gaming के हिसाप से तो अब एक बार जो beast mode gaming mode on कर लेते हैं और उसके लिए आपको यहाँ पर जो beast वाला बटनों से तीन बार tap करना है तो तो यहां पर जो beast mode है वो यहां पर ohon हो जाता है और अब एक बार check कर लेते हैं कि यहां पर जो latency हो कितनी है तो पापी से मैं fire keyboard में tap करूँगा, finger lift करूँगा एक बार मैं आपको दुबारा दिखायता हूँ तो देख सकते हो कि यहां पर जो latency है वो बिना gaming mode on कि है यहां पर थोड़ी सी कम है लेकिन यहां पर जो latency आपी भी मैं पूलोगा कि थोड़ी सी जाता है और मेरे हिसाब से यहां पर जो latency रहेगी वो 100-120 millisecond के करीब रहेगी और तो आपको क्या लग रहा है इस gaming mode यहां पर जो परफॉर्मेंस इस neckband में आपको कैसी लग रही है वो मुझे comment करके बताओ 65 millisecond और वहां पर मुझे 100-110 इस तरह की जो latency देखने को मिले थी और उसी तरह से आपको Bot Rockers 330 Pro में भी आपको जो latency है अराउंड उसी के आसपास देखने को मिलती है 100 के आसपास आपको millisecond की latency मिलेगी तो अगर आप casual PUBG खेलते हो, Call of Duty खेलते हो, Free Fire खेलते हो तो आप इस neckband को उसके साफ से यूज कर सकते हो, लेकिन अगर आप Pro Player हो, तो मैं बोलू है कि आप जो wired earphone की तरफ ही रहो तो थोड़ा बेटर है दोस्तों overall ये तो हैं Bot Rockers 330 Pro और जैसे already मैं बहुत बार बोल चुका हूँ कि ये exactly similar है 330 की तरह और यहां पर आपको जो बैटरी अगर आपको जादा चाहिए तो आप ये जो neckband की तरफ जा सकते हो, otherwise आपके बास अगर already 330 अगर आप यूज कर रहे हो Bot Rockers तो यहां पर कुछ अ और अगर आपने ये जो neckband है इसे खरीदना होगा तो मैंने इसका लिंक है निचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है जाकर चेक आउट कर सकते हो और अगर आपको ये वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक कर देना और इस तरह का content देखना चाहते हो तो इस चानल को सब्सक्राइब करने हो तो मिलते हैं इसे तरह कि एक और अगर आपको वीडियो के साथ और मैं मना आपको विल्यों अगर लिटा हुआ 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 है